एक ही तो दिल है यार, कितनी बार जीतेगा ये शो? तो सचिव जी, विकास प्रहलाद जी और प्रधान जी वापस आ चुके हैं अपनी panchayat लेके। और अब जिन आदि मानव लोगों को ये नहीं पता है कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, उन्हें ये नहीं पता है कि ये लोग हैं ही कौन। फॉर द फ़र्स्ट टाइम वो panchayat का नाम ही सुन रहे हैं और सबसे ज़रूरी कि एक बढ़िया, फ्रेश, रिलेटेबल और रियलिज्म से भरा शो ढूंढ रहे हैं। तो आओ तुम्हें एक नई दुनिया में ले चलूँ।
बीस हजार रुपये सैलरी है, गांव में पोस्टिंग है, गांव का नाम फुलेरा है।
ये मंजू देवी हमारी प्रधान और ब्रजभूषण जी हैं प्रधान पति।
अरे भैया हाथ तो धो लेने दीजिए।
सो, ये जो झलकी आपने देखी है वो है अमेज़न प्राइम के one of the best running shows में से एक की, जिसका नाम है panchayat. जहाँ पे I know कुछ जेंजीज बच्चे इस शो से उतने ज्यादा फेमिलियर नहीं होंगे, उन्हें तो बस दी बॉयज लेवल का एड्रेनलिन रश चाहिए, but give me four minutes, I make you fall in love with this show.
देख, मुझे पता है तुझे बड़ी जॉब चाहिए और अब उसके लिए एक ही रास्ता बचा है।
तो इस पूरी कहानी की शुरुआत होती है एक ऑर्डिनरी शहरी लड़के से जो एक सिंपल सी हाई पेइंग जॉब चाहता है ताकि वो एक स्टेबल और कंफर्टेबल जिंदगी जी सके। लेकिन बदले में अनफॉर्चुनेटली वो एक बीस हजार की छोटी सी गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में फुलेरा नाम के एक गांव में एज अ panchayat सचिव मतलब सेक्रेटरी फंस जाता है और तभी से उसकी लाइफ अपसाइड डाउन होना शुरू हो जाती है, क्योंकि शहर का मॉडर्न और कंफर्टेबल लाइफ जीने की चाहत रखने वाला एक लड़का गाँव के देहाती लोगों के बीच में, वो भी बिना ढंग की लाइट और पंखे के, ऊपर से दररोज कोई ना कोई नया तमाशा।
सुबह उठो, दिन भर काम करो, दिन भर गांव वालों का चिक चिक, रात को लाइट का झिक झिक।
लेकिन अपना मेन कैरेक्टर फिर भी हार नहीं मानता। ही डिसाइडेड कि now he desperately needed a proper high paying job so he can finally get the hell out of here, जिसके लिए वो एमबीए की प्रिपरेशन करने बैठ जाता है और एक साल के अंदर यहाँ से रफू चक्कर होने की तैयारी करने लग जाता है कि यार फाइनली इन लोगों से पीछा छूटे। लेकिन इस एक साल के पीरियड में शहर का वो अभिषेक त्रिपाठी कैसे गांव के प्यारे सचिव जी बन जाते हैं, ये उन्हें भी नहीं पता चलता। अब इस शो की खास बात इसकी स्टोरी नहीं है कि एक शहरी लड़का गांव गया फिर उसे गांव से प्यार हो गया फॉर समथिंग समथिंग रीजन, नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये तो बहुत ही सिंपल और छोटी छोटी कहानियों को लेके चलती है। इनफैक्ट एंड में तो प्रधान की कुर्सी के लिए ही बस सब लड़ते रहते हैं। But that's where actually the real potential lies of this show, because they efficiently carries out the minor and smallest details of the village that really really necessary so they can provide the realism to the audience and by the God grace they actually did it. और यही तो आजकल की स्क्रिप्टेड दुनिया में नहीं है भाई, और panchayat तुम्हारी इसी जरूरत को पूरे दिलो जान से समझती है और फुलफिल भी करती है, जिसमें भाई तुम भाषा ले लो, पहनावा ले लो, खाना ले लो, रहन सहन का तरीका ले लो, गांव का एनवायरनमेंट ले लो, दो लोग जो एक दूसरे को कहीं ना कहीं पसंद करते हैं वो एक दूसरे से आंखों ही आंखों में किस तरह से बात करते हैं, भाई सब कुछ एट परफेक्ट बैलेंस पे ये लोग डिलीवर करते हैं, जिसमें तुम्हें रोना आएगा, गुस्सा आएगा, प्यार आएगा, लेकिन सबसे जरूरी चीज ये शो तुम्हें अपनेपन का एक एहसास दे जाएगा।
इनफैक्ट एक अच्छी सी डिटेल भी बताता हूँ जिसपे कुछ फेमिनिस्ट लड़कियाँ भड़क भी सकती हैं, इसीलिए स्पॉइलर अलर्ट और माफ़ी अभी से ही ले लो। तो सीजन थ्री में एक ऐसी सिचुएशन भी आती है जिसमें रिंकी को पढ़ाई करनी होती है, लेकिन वो मोस्ट ऑफ़ द टाइम पढ़ाई ही नहीं करती। इनफैक्ट बुक पे फूल बना रही रहती है या नेल पॉलिश लगा रही रहती है, पढ़ने का मन नहीं है लड़की का। और ये ना जेन्युइनली गाँव की लड़कियों के साथ काफ़ी होता है। अब देखो तुम लोग सोच रहे हो कि भाई ऐसा क्या ही अलग बोल रहा हूँ मैं, ये तो सभी के साथ होता है, पढ़ाई में साला किसका ही मन लगता है। तो देखो भाई ये ना काफ़ी माइनर सी चीज़ है। देखो क्या होता है कि गाँव वगैरह में ना ये चीज़ें बहुत ही कॉमन सी है कि वो लोग लड़कियों को उतना नहीं पढ़ाते क्योंकि उनकी शादी ही करानी होती है एट दी एंड और दूसरे ही घर भेजना रहता है, तो माँ बाप इसीलिए उतनी पढ़ाई लिखाई नहीं करवाते थे। इसीलिए एक टाइम के बाद ना लड़की का खुद का इंटरेस्ट खत्म हो जाता था और वो फिर घरेलू चीज़ों में और खुद के सजने संवरने में ही उलझ जाती थी। तो इसी वजह से लड़कियों में वो जेन्युइन इंटरेस्ट भी नहीं रहता कि मैं आगे और पढ़ूं। ये तो आजकल की कुछ फेमिनिस्ट स्टोरीज जानबूझ के बढ़ा चढ़ा के दिखाई जाती हैं कि भाई हम लड़कियों को तो पढ़ने ही नहीं दिया जाता, हम पढ़ना चाहते हैं, माँ बाप हमें समझते ही नहीं है। एंड ये भी होता है, I am not denying this, लेकिन हर गाँव की कहानी को दर्शाने के लिए तुम लड़कियों को हसल करते हुए हमेशा मजबूर होते हुए दिखाओगे तो तुम रियलिटी को कहीं ना कहीं छुपा रहे हो, या कह लो सिर्फ़ वही दिखा रहे हो जो तुमने देखा है या तुम जानते हो। बट इन रियलिटी दूसरे टाइप के भी लोग होते हैं। इनफैक्ट शो में भी माँ बाप खुद चाहते हैं कि बेटा तू पढ़, लेकिन बेटा खुद ही नहीं चाहती पढ़ना, उसे तो टंकी पे जाके चाय पीना है। और ये बहुत ही छोटी सी चीज है जो डायरेक्टर दीपक कुमार मिश्रा जी ने और राइटर चंदन कुमार जी ने बहुत ही सटीक तरीके से पकड़ा है और उतने ही बेटर वे में दिखाया भी है। जिसपे भाई मैं अपनी साइड पहले ही क्लियर कर दूं, लड़कियों को डेफिनेटली पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, plus enough knowledge of everything लेना चाहिए फॉर their better future, वरना कमेंट्स में कुछ लड़कियां मुझे ही ना गरियाने लगे। But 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 all I wanted to say कि ये शो रियलिज्म और डिटेल्स पे पूरा ध्यान देता है, जिसकी वजह से तुम्हें तुम्हारे गाँव की डेफिनेटली याद आ जाएगी, तुम्हारे मिट्टी के घर की याद आ जाएगी। प्लस ये भी समझ में आ जाएगा कि आखिर क्यों ही गाँव में किसी एक को भी प्रॉब्लम होती है तो पूरा का पूरा गाँव उसके साथ क्यों खड़ा होता है, क्यों। इसमें कोई बेमतलब की नौटंकी नहीं की गई है, अननेसेसरी कुछ एग्जैचुरेट नहीं किया गया है। इनफैक्ट एक परफेक्ट बैलेंस ऑफ इमोशन के साथ panchayat पूरी तरह से तुम्हारे दिलों को, तुम्हारे जज्बातों को छू के निकल जाती है और छोड़ जाती है एक अनफॉरगेटेबल और प्योर एक्सपीरियंस। बाकी ये मेरे ओपिनियंस थे, तुम अपनी बताओ एंड सब्सक्राइब।